हेलो दोस्तों, अगर आप लोग गहरी नींद में सो रहे हैं और आपको सोते हुए चूहा काट ले तो आप क्या करेंगे? क्या आपको पता है कि हर साल दो लाख सोते हुए लोगों को चूहे काट लेते हैं, जिसकी वजह से कुछ लोगों को न्यूमोनिया हो जाता है, तो कुछ लोगों को बहुत गहरा इन्फेक्शन हो जाता है, तो कुछ लोगों के किडनी और लीवर खराब हो जाते हैं, तो कुछ लोगों के हाथों या पैरों को लकवा मार जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक चूहे के शरीर में बहुत सारे खतरनाक वायरस और बैक्टीरिया होते हैं। जैसे ही चूहा हमें काट लेता है तो वो खतरनाक वायरस और बैक्टीरिया हमारे खून में चले जाते हैं और धीरे-धीरे पूरे शरीर में फैलकर हमारे शरीर में खतरनाक से खतरनाक इन्फेक्शन फैला देते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि चूहे का काटना कितना खतरनाक साबित हो सकता है। इसलिए इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि अगर आप लोगों को चूहा काट ले तो तुरंत क्या करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। सबसे पहले तो जहां पर चूहे ने काटा है वहां पर घाव बन जाता है। उस घाव को साफ पानी से 20 सेकंड के लिए धोते रहें, इससे आपको टिटनेस जैसी बीमारी नहीं फैलेगी। फिर इस घाव को नमक वाले गुनगुने पानी में 5 मिनट तक डुबोकर रखें। नमक वाला पानी बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को फैलने से रोक लेता है। फिर आप लोगों को घाव को अच्छे से साफ करने के बाद घाव को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। उस घाव को साफ कपड़े से ढक लें ताकि घाव फैल ना पाए, क्योंकि खुले घाव में बाहर से बैक्टीरिया और वायरस घुस जाते हैं और घाव को और फैला देते हैं। अगर चूहे के काटने के बाद आपके घाव से थोड़ा बहुत खून निकल रहा है तो उस घाव को चारों तरफ से जोर से उंगलियों से दबाकर खून को अच्छे से निकाल लें। इससे चूहे के दांतों का जहर भी निकल जाएगा और बैक्टीरिया भी फैल नहीं पाएगा। ऐसा करने के बाद उस घाव पर अच्छे से पट्टी कर लें। अगर आपको चूहे के काटने के बाद बहुत तेज दर्द हो रहा है तो आइबुप्रोफेन नाम की गोली जरूर खा लें, जो एक तरह की पेन किलर होती है और चूहे के दांतों से फैलने वाले दर्द को कम कर देती है। अगर ये सब करने के बाद भी आपको बुखार हो जाए या इन्फेक्शन लाल हो जाए या इन्फेक्शन गहरा हो जाए यानी इन्फेक्शन फैल जाए, तब आपको डॉक्टर के पास जाकर इलाज करवाना चाहिए, जो आपको टिटनेस का इंजेक्शन लगाकर और आपके घाव को अच्छे से साफ करके आपको पट्टी कर देगा और चूहे का फैला हुआ इन्फेक्शन कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको चूहा काट ले तो इस तरह से आपको अपना बचाव करना है, वरना चूहे का काटना बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।